जुनिपार येश्टी टेलिवेजर अबत पाई संदी बिस्मिल्हिर रह्मान इर्रहीम असलाम उलेकुम रह्मतुल्ही वबराकातु दर्शक बिन तपाई हिर्दुनुंचा जी नेपाल एजडी टेलिवेजर अबत पाई संदी खतिब ओ इमाम हजरत कारी अहमद यार कादरी सहाब लाई आउनस वालाई स्वागत गरों खुशामजित कहते हैं आपको असलाम उलेकुम रह्मतुल्ही वबराकातु वालीत günस्सलाम वरभाकातु वबराकातु खेज़ दे माम सब्स्वागत अहमद लिळ, आपको गाधि मस्जड या नेपाल गंजम में कितने साल अरसा हो गया नेपाल गंजम में रहते हुएत तक्रीब अख् या ऊट नो साल का अरसा हो गया धार्शा ho गया हैं इन locks साथ जो आज हम आप से गुफटगू करेंगे उसकी मौदू आज को मौशरे को देखते हुए हम ने लिया है नेकी की दावत और बुराई से रुकना जी तो इसके सुरुआत कुछ इस तरीके से करें कि गुनाहों की आदत छोला मेरे मौला मुझे नेक इनसा बना मेरे मौला वस्सलात वस्सलाम अला सेदिल मौर्सलीन वा अलिही वा सभाबही अज्माइन अमा बाद फाउथ बिल्लही मिनश्यतादीर्र्जीम बिस्मिल्ह रुर्छ्मान इर्रहीम वमन आहसन कौولं मिन दा इलाही वा अमील सालिहं वा काल इननी मिल मुस्लिमीन एक बार दरूश शरीफ पढ़ने अपने पूचा है नेकी क्या है और इसको किस तरह से करना चाहिए अम्र बिल्मारूफ और नहीं अनिल्मुनकर करना यही नेकी है अम्र बिल्मारूफ और नहीं अनिल्मुनकर और नेकी का लुगवी माना है भलाई करना अच्छाई करना और नेकी दो तरह से की जाती है एक तो किसी को किसी हादिसे से बचाना यह नेकी कहलाता है किसी भी इंसान को कोई हादसा होने जा रहा है और उस हादसे से आपने उसको बचा लिया ये नेकी है मिसाल के तरुपर कोई दरिया में डूब रहा है या कोई आग में जल रहा है मैंने उसको दरिया में डूबने से बचा लिया आग में जलने से बचा लिया यही नेकी कहिलाता है किसी को भूग की शिद्दत है खाना खिला दिया कोई नंगा है कपड़े की जरूरत है उसको कपड़ा पहना दिया यह नेकी है और नेकी का दूसरा तरीका यह है कि किसी बुरे शख्स को भलाई की तरफ बुलाना नेकी की दावत देना बुराई से मना क ये नेकी कहिलाता है जैसे कोई चोरी कर रहा था मैंने उसको नेकी की दावद दी भलाई की तरफ बुलाया चोरी की वज़ा से जिस आजाब में वो मुब्तिला होने वाला था मैंने उसे ड़राया तोबा की फजीलत बताई वो चोरी से तायब हो गया ये नेकी है कोई बेनमाजी था नमाज नहीं पढ़ता था मैंने उसको नमाज पढ़ने का हुक्म दिया वो नमाजी बन गया ये नेकी है और नेकी करने वाले के मिजाज में नर्मी जुबान में मिठास होना ये बहुत जरूरी है जी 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 के तालुक से कुरान करीम में कई मकामाद पर आयत करीमा मौजूद है। कई मकामाद पर आयत करीमा आये हिने के करने के तालुक से अल्ला है। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِيلَ صَالِحٌ وَقَالَ إِنَّمِينَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور اس سے زیادہ کس کی بات اچھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلائے اور نیکی کرے اور کہے میں مسلمان ہوں دوسری جگہ پروردگارِ عالم قرآنِ مقدس کے گیار ہوئے پارے اور چوتھے صفحے میں ارشاد فرماتا ہے التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الامرون بالمعروف والناہون عن المنکری والحافظون لحدود اللہ وَبَصِّرِ الْمُؤْمِنِينَ پروردگارِ عالم فرماتا ہے توبہ کرنے والے عبادت کرنے والے اللہ کی حمد یعنی تعریف کرنے والے روزہ رکھنے والے رکو کرنے والے سجدہ کرنے والے اچھی بات کا حکم دینے والے برائی سے منع کرنے والے حدود اللہ کی حفاظت کرنے والے اے محبوب ان مسلمانوں کو آپ خوشخبریں سنا دیجئے اور دوسری مقامات پر پروردگارِ عالم ارشاد فرماتا ہے قرآنِ مقدس کے چوتھے پارے میں اور تیسرے صفحے میں تم میں بہتر ہو ان سب امتوں میں تم بہتر ہو ان سب امتوں میں جو لوگوں میں ظاہر ہوئی بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو اس طرح کی آیتِ کریمہ قرآنِ کریم میں جگہ جگہ موجود ہیں جو ہمیں نیکی کرنے اور برائی سے منع کرنے کا حکم دیتی ہیں اور نیکی کرنے برائی سے منع کرنے پر خوشخبری کی بشارت بھی ہے اور نیکی کرنے جو جس کے پاس یہ طاقت ہے نیکی کی دعوت اگر کسی کو برائی کرتے ہوئے دیکھا اور اس کو ہم نے برائی سے روکا نہیں اس کو منع نہیں کیا حالانکہ میرا یہ غالب گمان تھا کہ ہم اس کو نیکی کی دعوت دیتے تو وہ برائی چھوڑ کر نیکی کی طرف آ جاتا اس کے باوجود بھی اگر ہم نے اس کو نیکی کی دعوت نہیں دی تو یہ ہم نے واجب کو ترک کیا ہے ہم پر واجب ہے کہ اسے شخص کو نیکی کی دعوت دیں اپنے طرف بلائیں اگر نہیں بلارہے ہیں تو واجب کے ترک سے ہم گناہگار ہو رہے ہیں اور سخت گناہ ہی ہے ہمارے اوپر یہ واجب ہے کہ اس کو روکا جائے اس کا وضحات تھوڑا سے کر دے کہ جیسے اگر مالی جو دعوت دیا جاتا ہے ہم نے دیکھا کسی کو برائی کرتے ہوئے ہم اس لحقی نیت سے اس کو نیکی کی طرف دعوت بلائیں تو کیا وہ فوری طور پر پلڑتا بھی نہیں ہے بہت سے لوگ پلڑ بھی جاتے تو اس دوران کیسے اس طرح سے ایک مرتبہ کسی کو نیکی کی دعوت دی آپ نے اس نے نہیں قبول کیا دوبارہ پھر اس کو نیکی کی دعوت دے تیسری بار پھر اس کو نیکی کی دعوت دے بار جب اس کو بھلائی کی طرف بلائیں گے تو کبھی نہ کبھی تو بھلائی کی طرف لوٹے گائیں جی ماشاءاللہ جیسے ایک طریقے کار یہ بھی جیسے اس کا بھی ایک نیکی جو دعوت دینے کی طریقے کار ہے جو جیسے کوئی کسی کو برائی کے طرف دیکھا ہم لوگوں نے جی تو اب اس کو کیا اس برائی کو بتا کر کے یا اس کو ظاہر کر کے تم نیکی کی دعوت دیا جائے کی پوشیدہ رکھ کر کے کی بیچارے کی عزت بھی ہو نہ ہو نیک اس کی برائی کسی کی برائی کو ظاہر نہ کیا جائے جی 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 کی برائی کو ظاہر کرنا یہ اچھی بات آج کل دیکھا گیا ہے نا ہمارے معاشرے میں کافی دیکھا گیا ہے کہ کبھی کوئی بے نمازی ہے تو اس کو بے نمازی بھی کہہ دیتے ہیں اس کا کرتے ہو تو اس کی انداز میں میں پوشنے چاہتا ہوں کہ ہمارے سامائین ہمارے ناظرین کو یہ معلوم ہو کہ ہمیں نیکی کی دعوت دینا ہے تو ہمیں کس انداز میں دینا ہے نیکی کی دعوت اس انداز میں دینا ہے جیسے میں آپ کو ایک باقیہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں تھے ایک عمر رسیدہ شخص ایک بزرگ وضو فرما رہے تھے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا ان کا وضو صحیح نہیں تھا وضو کا طریقہ ان کے اچھا نہیں تھا وضو میں ان کے کمی پائی جا رہی تھی تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھو نیکی کی دعوت اس انداز میں دے رہے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ उस बुजरुग से फर्माते हैं चचा जान आप बैट जाएए मेरे वजू को देखिए मेरे वजू में कोई कमी तो नहीं है अब वो बुजरुग शक्स बैट गए इमाम हुसाइन सरकार वजू फर्माने लगे सरकार इमाम हुसाइन ने वजू फर्माया वजू मुकंबल किय और वजु मुकमल फर्माने के बाद जब उस बुजरुग की तरह मतवज़ा हुए तो वो बुजरुग जो थे उन्होंने इमाम हुसाइन की पेशाने को चून लिया और अर्ज किया बेटा तुम्हारे वजु में कोई कमी नहीं है वजु में हमारे कम्या हैं वो मेरी दूर हो bags मेरा भी वजु दुरुस्त हो जाएगा अब देखे अंदाज माशाल वो तो आले नबी है तो उनका अंदाज आज हमारे मौाशरे का अंदाज मैं पूछने का मकसद यए हमें हमें भी आएक का अनदाज से ले कि हम तो ऐसे ही करते हैं कि जैसे हम बहुत नेके नेकोकार हैं और दूसरे को हम मौशरे में जरील करके या किसी तरीके से हम नेकी की दावत देते हैं तो इसका एक अंदाज होना चाहिए है कि साध़ी से उसको जाहिर भी नहों देरे देरे चाहिए पल्टे हो जी इसलिए हम प्रिजु और ये जैसे है आपने खुनान करीम की आयते मुबारक वगारा पेश की तरजुमा भी बताया तो ये जैसे नेकी के मुतलिक तो आका करीम की जिंदेगी को ही देखा जा सकता है तो आका करीम स्लल्लाथ आलए लिए उसल्म के से थाधित मुबारक की कोई मशूर थाला बेसे भालिव से थादैसे हैं अल्ह के रसूल स्लोला हुट और्वा इर्शाद फर्माते हैं कि आहले अहुए अले जह तुम्हारे जरीमे किसी एक शritos को भी हिदायता आता पुमा दे तो ये तुम्हारे लिए सुर्ख उंटे से भी बेदर है सुर्ख ओड जो है ये एहल आरब का बेस प्रेमत माल समझा जाता था बहुत तीमती सरमाया उनका समझा जाता था तो अगर तुम्हारे जर्ये किसी को नेकी की दावत दे रहे हो और वो नेकी की दावत कुबूल कर लेता है बुरे कामों से बाज आ जाता है تو اللہ کے رسول ﷺ فرماتے ہیں کہ یہ کام تمہارے لیے ان سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ بہتر ہے اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر تمہارے ذریعے سے کسی کو ہدایت عطا فرما دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہے اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو قدم راہ خدا میں خات آلود ہوں گے जो पेर राह खुदा में खाक आलूद होंगे उनको जहन्नम की आग नहीं छो सकती है उनको जहन्नम की आग छुएगी भी नहीं और आकाई करीम स्लिल्लाई टाला आलिहींसल्म की बारगाह में एक शक्स हाजर हुआ अर्ज किया या रसूल आल्लाई तो आकाई करीम स्लिल्लाई टाला आलिहींसल्म ने इर्शाद फर्माया कि यहां सबसे ज्यादा महबूब अच्छा अमल ये एमान लाना है फिर उसने अर्ज किया थोड़े दिर के बाद या रसूल आल्ला उसके बाद फिर तो आकाई करीम स्लिल्लाई टाला आलिहींसल्म ने इर्शाद फर्माया कि सिला रहमे करना रिश्टेदारों के साथ अच्छा सुलूक करना फिर उसने तीसरी बार अर्ज़ किया या रसूल अल्ला उसके बाद फिर आकाई करीम ने इर्शाद फरमाया भलाई का हुक्म देना और बुराई से रोकना इसके अलावा और बहुत सी अहादिसे करीमा हैं जो भलाई का हुक्म और बुराई से मना करने का हुक्म देती है एक जगा तो आकाई करीम छल्लाफ लड़्य अलही लिए músल एर्षाद फर्माते है कि यह एजिवियल अमीन को हुक्म दिया झाई जिवील फला शहर में चले जाओ और पूरे शहर को वहां के रहने वालों पर गिरा दो पूरे शहर को वहाँ के रहने वालों पर जेरो जबर कर दो यानि वो शहर के रहने वालों को हिलाख कर दो तो जिबरीले अमीन 내일 Ol Master का है सियदा जिबरीले अमीन अलहीं स्थलूद उット तेसलीम ने रब की बारगाह में अर्ज किया मेरे मूला जो तुने वक्त भी एक पल के लिए तेरी नाफरमानी नहीं करता है। वो खुद तो मेरी हम्द करता है लेकिन दूसरे बंदों को बुराई करते हुए देखता है उनको मना नहीं करता है। तो उसको चाहिए कि अपने हाथ से उसको रोक दे बुरे काम को रोके। और अगर जुबान से भी रोकने की ताकत नहीं ही, वो जुबान से भी नहीं रोकसकता तो कम से कम अपने दिल में उसको बुरा समझे यह आंकाई करीम स्यल्लिब से आउसल्लम झा accountability का इमान है सबसे घटिया दर G MAR इमान है सबसे नीछे ने अलती का इमान है तो कम से कम दिन में उसको बुरा जाने तो यह नेकी कहीं किसी को भी कोई देखे अगर बुरा कान कर रहा है ये कोई जरूरी नहीं कि नेकी की दावत देने के लिए कोई मुबलिख ही बन जाए हर शक्स घर का अपने हर फर्द अपने घर वालों के लिए मुबलिख ही है और जब हर किसी के अंदर ये हर किसी को जब ये एहसास हो जाएगा कि हम मुबलिख हैं हम देन की खिद्मत के तो इन्शालला हमारे घर से, हमारे घर में जो मुआशिजा हमारे घर का विगरा हुआ है, हमारे मुआशरे में जो बुराईचे Factory हुई है, ये इन्शालला बहुत आसानी से खड़ पूसई की मिशूआ जिसolen आपने फरमाया में नेकी की कोई वक्त या जगा मतईयन है, या क नहीं भी किसी भी जगा चलते फिरते उरते बेठते इंसां कर सकता है। जी हां नेकी करने की कोई जगा या वक्त खास नहीं होता है, हाँ, अर्बता हज और उमरा, कि इसकी खास जगे है लेकिन हज मुतायना वक्त में होता है उमरा के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं है कोई खास वक्त मुतायन नहीं है रहा नमाज फराइज जो खास वक्त में होता है जगे का कोई तालुक नहीं है कहीं भी किसी वक्त भी आप नेकी की दावत दे सकते है البتہ نیکی کی دعوت देने के लिए उसके मिज़ाज का समझना बहुत ज़रूरी है मौका महिल का देखना बहुत ज़रूरी है कहीं ऐसा नहो जिसे आप नेकी की दावत दे रहें हैं उसकी तबज्जो किसी और की तरफ है जिसे आप नेकी की तरफ बुला रहें हैं, वो किसी और से बातों में मस्जलूल है, जिसको आप नेकी की दावत दे रहे हैं, वो किसी और काम में उलजा हुआ है, तो नेकी की दावत देते वक्त मिजाज में नर्मी, संजीदिगी होना और मौक़ महल देखना ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है. जैसे अभी हमने यही तो बात आप वो कह दे हैं जैसे कि हर एक चीछ देखना कि तरीके कार बहुत जरूरी है जै कि अब कोई किसी काम में उल्जा हुआ है आप बार बार कह रहे हैं कि नमाज पढ़ने के लिए चलिए आप बार बार कह रहे हैं रोजा रखिए तो वो उल्ज है कि उल्जा करके जहीं की दावत भी इस तरीके से हम देना चाहते हैं कि हम सब से नेख हैं्जी हैं जी जी हम programs के से बता रे हैं कि 2- 4 लोग जान भी जाते हैं जी 1 जी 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 है Darma जो जा एक दाव भी जगना भी मांधी जखुचा सवाइसा ही Just st caus कर मिज़ाज को समझ करके, मौका महिल देख करके, उसके मिज़ाज को समझ करके, उसके मिज़ाज के मताबिक ही नेकी की दाबत दी जाए। जी जैसे कि ये तो माशाला हो, ये इनसान नेक अमल करके नेकिया करना चाहता है, तो क्या इसमें जाहरी और पोशीदा नेकिया भी होत है है नेकी किया है तो उसका चर्चा न करो जगह जगह उसको बताओ ना कहीं ऐसा नहूँ आपके चर्चा करने से उसको रुपाई हो जी उसको जल्लत उठाना पड़े तो चर्चा न करो इसलिए कि ये रियाकारी भी हैं और ये अल्लाह तबारक बताला को रियाकारी बहुत ही नापसंद आमल है रियाकारी अल्लाह तबारक बताला को बहुत ही जियादा नापसंद है कोई रियाकारी के लिए कितनी भी अबादत कर डाले कितने भी अबादत कर डाले और कितने भी आमाले सालिहा वो कर डाले अगर उसकी अबादत रियाकारी के लिए है उसके आमल रियाकारी के लिए है तो कोई भी अबादत उसके कुबूल नहीं होगी कोई भी आमाले सालिहा उसको फाइदा नहीं पहुँचाएगा इसलिए जो भी काम किया जाए जो भी नेकी की जाए खालिस अल्लाहु रसूल के की जाए और अल्लाहुरसूल की रिजा की लिए शरीयत के मताबबी कर जो कई अमलियाथ जो की कया नहीं जाहिरी तोर पर देखा जा सकता है जैसे नमाज पढ़ना जी यह जाहिरी अबादत है यह विसे तरीके से क्या ये पोशीदा का मतलब हम यह जाननाशाहते हैं, अपने नाजरीन को कि जो हम चुप करने किया करें, इबादत के तोर पे, दिसे रातों को नमाज पड़ना, रातों को व्रस को छिक्र असकार करना. जी. तो ये तो पोशीदा हुआ ना. जी. तो इसी तालुब से क्या पोशिदा और वी तरीके में है अब जएसे नमाज आप पढ़ते हैं रात में पढ़ते हैं अब शु crawling करीम आप रात में पढ़ते हैं तो यह गोरा गोरा इसको छिपाना हुआ अब अगर इसको बयान करना किसी से बताना अगर गालिब गुमान आपका ये है कि हम किसी से ये बात बताएंगे तो हो सकता है वो भी रात का नमाजी हो जाए हो सकता है वो भी रात का पुरान करीम तिलावत करने वाला हो जाए और इस नियत से अगर आप बता रहे हैं और गालिब गुमान आपका है कि ऐसा ये भी हो सकता है तब तो आप बताईए जाहिर करना आपका वहाँ पर जरूरी है कारे सवाब हो जाएगा नेके की दावत हो जाएगा और अगर ये मैंसे जाएगा कि ये अपना रात की अबादत बयान करना चाहेते हैं रात में जो नमाफिल पढ़ते हैं उसका चर्चा करना चाहेते हैं तो अगर आपके दिन में भी इस तरह की नियत है तो वो रियाकारी हो जाएगी अपने को अच्छा बनाना ये रियाकारी हो जाएगी और ये अल्लाह तबारक पताला को बहुती ही नापसंद है और ऐसे ही जिस जितनी भी अबादते हैं जैसे आप रोजे को ही ले लीजिए अक्सर आज देखा जाता है कोई आपस में रोजादार से बात हो गई तो तो मैं में अगर हो गई तो दस लोगों के सामने वो कई देते हैं रहे भाई मैं तो रोजादार हूँ इसका मतलब यह होता है कि वो अपने रोजे को जाहिर करना है अपने रोजे को यह जाहिर करना अपने अबादतों के यह जाहिर करना यही रियाकारी है जाहिर ना होने दे और जैसे जकात हुआ زکاة لوگ देते हैं आज अकसर देखा जाता है زکاة दे या और कोई कारिखेर में हिस्सा लेते हैं तो लोगों का नजरिया ये होता है की मेरा नाम हो उसमें वावाही हो लेकि नाम तो यहां अल्ब तुम्हारा करवा देगा वावाही रहां तुम्हारी हो जाएगी खास आम की तवज्जे या किसी भी शही को झाए, भूखे को देखा, खाना खेला दिया, नंगे को देखा, कपला पहना दिया या गरीब को देखा उसके मडद की, इस थरीके से खास आम नहीं है, किसी को भी निकी तो नेकी है। जी जी। इसमें तो कुछ रूडनाई है, हमा माली जा मारे पणुष कोई भूखा है जी हमारे मॉआशिरे में कोई इस तरीके से है या हमारे दर्मियान कोई बाल Նगे और कुछ आगे तैसमें हर तरीके से नेकी कैसे इसको कैसे एक अंजम झाजाए इस तरह से अब अगर कोई आपका परोसी है, तो जाहिर सी बात है, वो भूखा सोएगा, आप खा पी के सोईगे, तो यह आपके लिए अच्छा नहीं होगा, तो वो आपका परोसी, चाहे वो आपका मानने वाला हो या आप से दुष्मनी रखने वाला कूना हो, लेकिन उसको खिलाना, अगर वो भूखा है, त खाना खिलाना अगर उसको कपड़े की जरूरत है तो उसको कपड़े देना यह आपकी जिम्मेदारी बनती है जी इसी तरीके से जैसे कि मौशरे में कोई आपदा आ गया या कोई चीज हो गया जी तो सब कुछ नेकी में शुमार रगा है जैसे आप रहगीर को रास्ता दिख ल्मा रहा है अपने परोसी के लिए अपने अजीजू अकारिब के लिए अपने यार दोस्तों के लिए दुआए खाइर करना ये भी अबादत है रब तबारक पताईला फर्माता है अब्दौा उ मुखू अबादाaten दुआ ये अबादत का मगज है तो दौा करना ये बी पत्थर काटा हटाना ये हिबादत नहीं होगी। और अल्लह तबारुक पता ला को नजाने कौन सी अबादत नजाने कौन सी बंदे की अदा पसंद आ जाए। नसीब कहते हैं बे आदब बे नसीब जैसे हमोमान आज कल देखा गया है ना कि हमारे मुआशरे में आज ताला हम सब को अपने हिप्ज वामान में रखे जी और ये देखा गया है कि आज कल हम लोग नमाद छोड़ देते हैं जी अग्रूला मेरा कहने का मतलब वो नहीं है ले खास कर के यह है कि बरी बुरा काम करना ये अलग चीज है लेकिन दोरे तालिब इल्मी में बहुत छोटी इसी उमर में हमने एक शेर पढ़ा था बद नबने तो बद कहिलाए जी बद अच्छा बदनाम बुरा बद ना बने तो बद कहलाए बद अच्छा कहते ही कि बद ना बने भले वो बद ना हो लेकिन बद कहलाया जाने लगा वो लोग उसको बद कह रहे हैं तो बद अच्छा होता है जो बुरा हो गया वो तो अच्छा है लेकिन बदनाम बुरा हो ज खोलना ये बुरा नहीं समझते हैं तो ये तो बड़े अफसोस की बात है कि नमाज जैसी आजीम चीज को लोग तरक कर दें और उसको तरक करना ये बुराई ना समझें ये तो बड़े अफसोस की बात है आज देखा जाएं हम लोग अपने घर का जाइजा ले आज हमारा बच का इजहार करते हैं बच्चा स्कूल से माश्टर की बे इजाज़त चला आए तो हम उस पर गुसा करते हैं लेकिन हम अपने घर में देखते हैं कि इन बातों पर तो हम गुसा होते हैं लेकिन घर वालों की रोजाना पांचों नमाजें कसा हो रही है अजान हो रही है बच्चे काम में में मortun खेल में मुश्गूल भी पांचों नमासें इसे किशा हो रही हैं और हमारे मात पर बल तक नहीं आ के। कुछ हम को एकसा सिहीं नहीं होता हम उसके लिए नहीं करते हम उन्हें समझाने की Luckily कुश्छ्र नहीं करते और आखिर में हमारे समागीन को हमारे नाजरीन को माशिरे में इस नेकी करने के हवाले से या बुराई से रुकने के बचने के हवाले से आप क्या पैगान देना चाहेंगे नेकी करने के तालुक से सबसे बड़ी बात ये है कि घर का हर फर्द अपने अपने घर का मुबलिक बन जाए छोटा हो बड़ा हो इसमें शर्म औ हया की ज़रूरत नहीं है इसमें शर्म ना करे कोई छोटा है बड़े के अंदर कोई आइप देखे तो वो ये शर्म ना करे ये जिज़त न लाए कि यार हम छोटे हैं उमर में और इनको ये बात कई से बताएं तो और अपने घर का हर फर्द बेटा है अगर बाप के अंदर कोई कमी देख रहा है तो अ हर फर्द अपने आप में मगलिक बन जाएगा अपने आप में एक दूसरे को नेकी की तरफ बुलाएगा नेकी की दावत देगा तो इंशालला हुर्रह्मान हमारे मौाशिरे से बुराईया खत्म हो जाएंगी और हमारा मौाशिरा समर जाएगा माशालला माशालला इमाम साब आपने हमें अपना खीमती वक्त दे करके हमारे सामयین को हमारे नाजरीन को बड़ी अच्छी बाते बताई इसके लिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं हम आपके शुक्र गजारे हैं शुक्रिया आप ने बहुत अच्छा हमको यह मौका दिया कि अपने इस्लामगी भाईयों और वहनों को यहाँ से एक अच्छी बात और अच्छा पबाराम देने का जो आप ने मौका फ रहम किया इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दर्शक में तप हेड़ी हुनुँचा जी नेपाल HD टेली विजनुचा अले हमिस संगा हुनुचा हाफिज जोकारी अहमद यार खादिर साहब खतीब ओ इमाम खादिरी मजदिन नेपाल गजगा हमिले वहाँ संगा केई कुरा कानी ग़रू आउन्द साता नया वेक्ती नया भी सेलियरा उपस्तित हुने चाम कारेकरम पैगाम मुस्लिम साता को शुकरवार 34 देखी पात्विज संगा हेना सबनुचा जी नेपाल HD टेली विजनुचा मा परस्तोता मुम्मद ज्याओलहक बिदा चांचु हास्ता दन्यवाद असलाव उलेकुम वर्रह्मत ल्लाही वर्राकातु ज्याओर 14 देखी कि झाल को शुकरवार 34 देली वर्रण पिल्ग्प्रावर 11 देली आठम पिल्ग्टन जुनिपार यस्टी टेलिवेज़ अबत पाई संसंडी